जय भीम, नमो साथियों। साथियों, आज हम चर्चा करेंगे पूना पैक्ट पर कि आखिर ये जो पूना पैक्ट है ये मामला क्या था और क्या जो कम्युनल अवार्ड में बाबा साहेब को जो सहूलतें मिली थीं अगर उनको मान लिया जाता और गांधी आमरण अनशन पर ना बैठते और पूना पैक्ट अगर नहीं होता और कम्युनल अवार्ड लागू हो गया होता तो क्या दलितों की समस्याएँ सॉल्व हो जाती? क्या महात्मा गांधी महात्मा कहलाए जाने योग्य हैं? क्या जो पूना पैक्ट नहीं होता तो समाज में चमचा लोग पैदा नहीं होते, चमचा नेता पैदा नहीं होते? यही कुछ बातों को मद्देनजर रखते हुए इन पर गहराई से सोच विचार करने के लिए कि कितना वाजिब था कम्युनल अवार्ड और कम्युनल अवार्ड के माध्यम से परम पूज्य बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर किस बात को निश्चित करना चाहते थे। ये बात है 1930 से 32 के बीच में। पहला गोलमेज सम्मेलन, दूसरा गोलमेज सम्मेलन और तीसरा गोलमेज सम्मेलन। पहले गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने अंग्रेज़ों का विरोध करते हुए भाग ही नहीं लिया, लेकिन जब पहले गोलमेज सम्मेलन में जब गांधी जी ने देखा कि डॉक्टर अंबेडकर अछूतों के प्रतिनिधि के तौर पर शामिल हो गए हैं, तब दूसरे गोलमेज सम्मेलन में तमतमाते हुए भागते हुए पहुंचे और दूसरे गोलमेज सम्मेलन में कुछ घटनाएं घटी जिनका जिक्र किया जाना बहुत आवश्यक है। घटनाएं ऐसी घटी जिनको अगर आप सोचेंगे तो आप ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि क्या वास्तव में ये जो गांधी जी को महात्मा शब्द से नवाजा गया है, क्या ये उचित है? क्या वास्तव में ये महात्मा कहलाने योग्य हैं? परम पूज्य बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कहा करते थे कि मैं महात्मा गांधी को कभी महात्मा कहकर नहीं पुकारता, मैं उन्हें अक्सर मिस्टर गांधी कहकर पुकारता हूं, मैं उन्हें महात्मा मानता ही नहीं। वो एक शातिर पॉलिटिशियन हैं, एक शातिर अंध श्रद्धालु हैं। मैं दो शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं, एक तो शातिर पॉलिटिशियन, शातिर राजनीतिज्ञ और एक शातिर अंध श्रद्धालु। तो दोनों बातें आपको नजर आएंगी कि किस तरीके से गांधी जी जो हैं बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के साथ में अन्याय करते हैं, उनके समाज के साथ में अन्याय करते हैं और बड़ी मुश्किल से जो कम्युनल अवार्ड परम पूज्य बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अपने समाज के लिए लेकर आए थे उसको छीन लेते हैं, धोखे से, धमकी से, जो भी हथियार उन्हें मिला उसका उन्होंने जो इस्तेमाल किया। तो सबसे पहली बात कि जो दूसरा गोलमेज सम्मेलन था उसमें क्या हुआ। एक तरफ गांधी जी हैं जो ये दावा कर रहे हैं कि भारत के अछूतों का प्रतिनिधित्व गांधी जी कर रहे हैं, गांधी जी का मतलब कांग्रेस के तरफ से भारत के संपूर्ण जनमानस का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। अब इस संपूर्ण जनमानस में कौन-कौन शामिल नहीं है? सिख शामिल नहीं है, मुसलमान शामिल नहीं है, और भी जो अल्पसंख्यक समुदाय हैं वो शामिल नहीं है। गांधी जी मुसलमानों के अलग प्रतिनिधि के वहाँ पर शामिल होने में कोई आपत्ति जाहिर नहीं करते, सिखों के प्रतिनिधि पर कोई आपत्ति जाहिर नहीं करते, अन्य जो अल्पसंख्यक समुदाय के जो प्रतिनिधि वहाँ पर गोलमेज सम्मेलन में उपस्थित हैं उन पर कोई आपत्ति नहीं है। लेकिन अगर उन्हें आपत्ति है तो परम पूज्य बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अछूतों के प्रतिनिधि के तौर पर गोलमेज सम्मेलन होने में उन्हें बहुत आपत्ति है, भारी आपत्ति है। तो सबसे पहले तो बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को इस गोलमेज सम्मेलन में यह साबित करना पड़ा कि अछूतों का जो नेता है वे गांधी नहीं है, बल्कि वे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं। इस बात को समझाने के लिए कई घटनाओं का जिक्र करना पड़ेगा। एक घटना में बाबा साहेब खुद कहते हैं कि भारत से उनके समर्थन में अछूतों ने खून से लिखकर खत भेजे कि हमारे नेता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं, गांधी नहीं है। दूसरा कि भारत में अछूतों की स्थिति क्या है, क्या हिंदू समाज में अछूतों के साथ में कोई गलत व्यवहार होता है, कोई अत्याचार होता है, उनका शोषण हो रहा है? गांधी जी ने और कांग्रेस ने इस बात को एक तरफ से इस बात से इनकार कर दिया कि अछूतों पर किसी प्रकार का कोई अत्याचार होता है, उनका कोई शोषण होता है। वे ये मानने के लिए तैयार नहीं थे। तब अंग्रेजों को समझाने के लिए कि किस प्रकार से मानवीय अधिकारों से भी इस समाज को वंचित किया गया है हिंदुओं के द्वारा, और हिंदू कभी भी अछूतों को अपना हिस्सा मानते ही नहीं है, उन्होंने कई तरीके से ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड उनको समझाने का कार्य किया। पहला कि अछूतों को मंदिरों में प्रवेश का अधिकार नहीं है। हिंदू मंदिर में जाकर देवी देवताओं की, ईश्वर की पूजा कर सकते हैं, लेकिन अछूत जो है मंदिरों में जाकर ईश्वर और देवी देवता की पूजा नहीं कर सकते। दूसरा और बिल्कुल उस गोलमेज सम्मेलन में सबकी आंखों के सामने जो परम पूज्य बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने साबित करके दिखाया, वो था अपने हाथ से पंडित मदन मोहन मालवीय को एक गिलास पानी का देना कि लीजिए पंडित जी पानी पीजिए। पंडित जी पानी नहीं पी सके।
और पूरी गोलमेज सम्मेलन के सामने दूध का दूध और पानी का पानी हो गया। ये साबित हो गया कि गांधी जी भारत के अछूतों का नेतृत्व नहीं करते हैं, वे केवल हिंदुओं का नेतृत्व करते हैं और अछूत हिंदू नहीं है। ये दो बातें साबित हो गई। इसीलिए परम पूज्य बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने बहुत मेहनत के साथ में जो उस गोलमेज सम्मेलन में तथ्य प्रस्तुत किए अछूतों की स्थिति के बारे में कि किस प्रकार से दयनीय, पशुओं से बदतर स्थिति में रहने के लिए मजबूर हैं अछूत लोग, तो अंग्रेजों को समझाने में कामयाब हुए और वहाँ से कम्युनल अवार्ड हासिल किया। और कम्युनल अवार्ड में क्या था? एक तो पृथक निर्वाचन क्षेत्र की उसमें जो है सुविधा थी कि कुछ क्षेत्रों को अछूतों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र घोषित कर दिया गया, जहां पर उन्हें दो वोट देने का अधिकार था। एक तो उस प्रत्याशी को जो कि सामान्य वर्ग से था, दूसरा ऐसे प्रत्याशी को जो केवल उन्हीं के वर्ग से यानी अछूतों का ही प्रतिनिधि था, यानी कि वह प्रत्याशी केवल अछूत ही हो सकता था और उस अछूत प्रत्याशी को केवल अछूत ही वोट दे सकते थे, अन्य हिंदू जो हैं उसको वोट नहीं दे सकते थे। तो ये जो अधिकार था ये बहुत महत्वपूर्ण था। ये इस मायने में महत्वपूर्ण था कि अब तक जो काम जो सामान्य प्रतिनिधि हुआ करता था वो अछूतों के लिए उनकी समाज में बहुत ही नीची स्थिति होने के कारण उन पर कोई तवज्जो नहीं करता था। इससे अब जो अछूतों का अपना प्रतिनिधि उनके बीच में सुनकर जाएगा तो वो उनके लिए काम करेगा। इस सोच को रखकर बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर गोलमेज सम्मेलन से ये कम्युनल अवार्ड लेकर आए। अब ये कम्युनल अवार्ड है और आज का जो रिजर्वेशन है इसमें क्या फ़र्क है, ये भी समझने वाली बात है। इससे पहले हम जो है इस बात पर चर्चा कर लेते हैं कि कम्युनल अवार्ड के बाद क्या हुआ। कम्युनल अवार्ड जो कि साफ-साफ ये बताता था, हम लोग कई बार कह चुके हैं कि दलित हिंदू नहीं है, और ये कम्युनल अवार्ड भी चीख चीख के कह रहा था कि दलित अछूत हिंदू नहीं है, ये कम्युनल अवार्ड कह रहा था। और गांधी जी की सबसे बड़ी समस्या यही थी कि अगर ये कम्युनल अवार्ड भारत में लागू हो गया तो जो दलित अछूत जिनसे वे लोग हिंदू लोग अपना निम्नतम काम कराते हैं, निम्न स्तर का काम कराते हैं, तो वो काम करने के लिए लोग कहाँ से आएंगे? ये डर जो है गांधी जी को सताने लगा, हिंदुओं को सताने लगा। इसीलिए गांधी जी ने बड़े शातिरपन से सबसे पहले तो जो अंग्रेज़ थे उनको बहुत सारे पत्र लिखे कि हमें ये कम्युनल अवार्ड मंजूर नहीं है, आप इसको वापस लीजिए। लेकिन अंग्रेज़ों ने साफ साफ कह दिया कि जो तर्क परम पूज्य बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अछूतों के लिए प्रस्तुत किए हैं उनमें बहुत दम है, वो साफ साफ दिखाई दे रहे हैं, उनमें कहीं कमी नहीं है। इसलिए किसी भी सूरत में अंग्रेज इस कम्युनल अवार्ड को वापस नहीं लेंगे। अब अंग्रेज़ों ने मना कर दिया कम्युनल अवार्ड वापस लेने से, लेकिन गांधी जी जो हैं अंग्रेज़ों के खिलाफ अनशन पर नहीं बैठते हैं। अब गांधी जी येरवदा जेल में 20 सितंबर 1932 को अनशन पर बैठ जाते हैं, आमरण अनशन, कि जब तक ये कम्युनल अवार्ड वापस नहीं होगा तब तक मैं इस अनशन को नहीं तोड़ूंगा, मैं अन्न और जल ग्रहण नहीं करूंगा। अब ये जो अनशन था ये अंग्रेज़ों के खिलाफ नहीं था। अंग्रेज़ों को किसी भी कांग्रेसी ने कोई धमकी नहीं दी कि अगर तुमने इस कम्युनल अवार्ड को वापस नहीं लिया तो तुम्हें जान से मार देंगे, अंग्रेज़ों को जीने नहीं देंगे, उनके घरों को आग लगा देंगे, ऐसी कोई धमकी नहीं मिली। अब ये जो गांधी जी के जितने भी कांग्रेसी थे ये सभी किसको धमकी दे रहे थे? ये सभी बाबा साहेब को धमकी दे रहे थे, बाबा साहेब के समाज को धमकी दे रहे थे, बाबा साहेब के खिलाफ एक माहौल पूरे देश में तैयार कर रहे थे। जगह जगह गोष्ठियां हो रही थीं। बाबा साहेब को हिंदू धर्म विरोधी, बाबा साहेब को अंग्रेज़ों का पिट्ठू, पता नहीं क्या क्या जो है साबित करने के षड्यंत्र रचे जा रहे थे। इसके अलावा बाबा साहेब को जान से मारने की धमकियां मिली कि अगर उन्होंने ये कम्युनल अवार्ड ये वापस नहीं करा तो उनकी जान खतरे में है। जब बाबा साहेब इस बात से भी नहीं घबराए तो बाबा साहेब को अछूतों के नरसंहार की धमकियां मिलने लगी। बहुत बड़े पैमाने पे नरसंहार का जब खतरा बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को साफ साफ दिखाई दे रहा था कि अगर ये गांधी जी मर गए तो कम्युनल अवार्ड तो बच जाएगा, लेकिन जिस समाज के लिए मैं ये कम्युनल अवार्ड लेकर आया हूँ वो समाज नहीं बचेगा, उस समाज की स्त्रियों की इज्जत नहीं बचेगी। जब समाज नहीं रहेगा, समाज की इज्जत नहीं रहेगी, तो मैं इस कम्युनल अवार्ड का क्या करूँगा। इसी दौरान एक और प्रेशर महात्मा गांधी की पत्नी कस्तूरबा गांधी के द्वारा बाबा साहेब पर बनाया गया। वो झोली पसार कर अपने सिंदूर की भीख मांगती है कि बाबा साहेब मेरा पति मर जाएगा, मुझे भीख में मेरा सिंदूर दे दो। मतलब ये है कि गांधी जी और कांग्रेसी ये हिंदू जिस हद तक गिर सकते थे उस हद तक गिरने में कोई कसर नहीं छोड़ी। इस तरह से जब कांग्रेस के लोगों ने परम पूज्य बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और उनके समाज के खिलाफ एक बहुत ही खतरनाक माहौल तैयार कर दिया, तो बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को मजबूरी में रोते हुए उस पूना पैक्ट पर, उस पूना समझौते पर जो कि येरवदा जेल में हुआ था, उस पर साइन करने पड़े। जो आज जो रिजर्वेशन की जो स्कीम आप देख रहे हैं, ये स्कीम उसी पूना पैक्ट का परिणाम है। तो इस रिजर्वेशन में अब क्या होता है, इस रिजर्वेशन में जो साहेब मान्यवर कांशीराम जी ने किताब लिखी चमचा युग, कि अब जो रिजर्वेशन के माध्यम से जो एमएलए विधानसभा में पहुंचता है, जो सांसद लोकसभा में पहुंचता है, वो अपने समाज के जरिए नहीं पहुंचता, समाज के ही वोट के आधार पर नहीं पहुंचता। अब उसको टिकट देने वाली एक पार्टी होती है और उस पार्टी का वो वफादार होता है और उसको वोट देने वाला पूरा समाज होता है। उसमें खाली अछूत दलित ही नहीं है, उसमें मुसलमान भी हैं, सिख भी हैं, ईसाई भी हैं, हिंदू भी हैं, सभी लोग मिलकर उसको चुनते हैं। तो इसलिए उसकी वफादारी जो है जनता से नहीं होकर, अपने लोगों से ना होकर, केवल और केवल अपनी पार्टी से होती है, जिसने उसे टिकट देकर एमएलए बनाया है, एमपी बनाया है। और ये हम अभी बिल्कुल दिल्ली की विधानसभा में तो साफ-साफ देख रहे हैं। राजेंद्र पाल गौतम जी जब तक आम आदमी पार्टी में रहे तब तक केजरीवाल जी के गुण गाते रहे। उनके ही सामने उनके स्थान पर जो मंत्री बनाए गए, उन्होंने यह कहते हुए इस्तीफा दिया कि केजरीवाल जी एक जातिवादी व्यक्ति हैं, आरक्षण विरोधी व्यक्ति हैं। तब भी राजेंद्र पाल गौतम जी ने इस्तीफा नहीं दिया, बने रहे पार्टी में, ये सोचकर कि केजरीवाल जी मुझे फिर से विधायक बनाएंगे, क्योंकि अपने आधार पर तो विधायक बन नहीं सकते हैं। आम आदमी पार्टी की लहर है, किसी कुत्ते को भी किसी भी सीट पे खड़ा करेगी तो जिता देगी। तो इसलिए लोग जो हैं उनके तलवे चाटने के लिए तैयार हैं और वही काम हुआ। और इंतहा तो तब हो गई कि जब 22 प्रतिज्ञाओं के मामले में अरविंद केजरीवाल ने इस्तीफा नहीं मांगा, लेकिन मंत्री साहब राजेंद्र पाल गौतम जी ने अपना इस्तीफा उनको जाकर खुद सौंप दिया। इस्तीफा क्यों सौंपा? क्योंकि केजरीवाल जी ने वहां से गुड़की लगाई कि इस्तीफा दो। अब राजेंद्र पाल गौतम जी कोई अनपढ़ आदमी नहीं है, कोई सामान्य आदमी नहीं है। राजेंद्र पाल गौतम जी एक उम्र दराज एडवोकेट हैं ऐसा नहीं है कि उन्हें समझ में नहीं आता कि प्रोसीजर क्या है क्या नहीं है, लेकिन प्रोसीजर तो जब काम आएगा ना, जब चापलूसी से फुर्सत मिलेगी, क्योंकि आका ने आपको टिकट दिया है और विधायक बनाया है। अगर आका आपको टिकट ना देता, विधायक ना बनाता, तो जो लोग आपको आज जी हजूरी में लगे हैं, आपको बहुत बड़े बहुत बड़े बड़े मंच मिल रहे हैं, वो कभी नहीं मिलते। कोई नहीं पूछता। कौन पूछ रहा था आपको विधायक बनने से पहले? क्या इमेज थी? कुछ भी नहीं। इसीलिए अरविंद केजरीवाल ने इस्तीफा नहीं मांगा। अरविंद केजरीवाल ने उनसे कहा कि भैया इस्तीफा दे दो। अब मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, एक तरफ बोल रहा हूँ कि इस्तीफा नहीं मांगा, दूसरे बोल रहा हूँ कि इस्तीफा दे दो, दोनों बातों में फर्क है। अगर हम कहते हैं कि अरविंद केजरीवाल ने इस्तीफा मांगा तो इसका मतलब ये है कि उनको अपने पार्टी के लेटर हेड पर एक सौ को नोटिस आदरणीय राजेंद्र पाल गौतम जी को इशू करना चाहिए था। जब राजेंद्र पाल गौतम जी को Kejriwal ji show cause notice issue करते, तब ये कहा जाता कि हाँ केजरीवाल जी ने इस्तीफा मांगा। ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है। और जब आदरणीय राजेंद्र पाल गौतम जी से इस प्रकार से नोटिस पर इस्तीफा मांगा जाता, तब आदरणीय राजेंद्र पाल गौतम जी के पास एक मौका होता इतिहास रचने का कि वो अरविंद केजरीवाल जी को दो टूक जवाब देते कि मैंने 22 प्रतिज्ञाएं लेकर कोई गुनाह नहीं किया है, ये परम पूज्य बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा ली गई प्रतिज्ञाएं हैं, जो कि इस देश में संविधान के अंतर्गत जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण को बढ़ाने की बात कही गई है, उसको बढ़ावा देने वाली 22 प्रतिज्ञाएं हैं। अब बताइए कितना फर्क है। लेकिन यही फर्क है जो पूना पैक्ट हुआ, पूना पैक्ट के बाद जो हमें आज नेता मिलते हैं समाज से, उसमें और जो कम्युनल अवार्ड बाबा साहेब लेकर आए थे उससे जो नेता मिलते, उन दोनों में ये बड़ा फर्क है। इसके बाद भी राजेंद्र पाल गौतम जी पार्टी में बने रहते हैं और उसके बाद अरविंद केजरीवाल जी गुजरात चुनाव में बड़े जोर जोर से चिल्ला चिल्ला कहते हैं कि नोटों पर लक्ष्मी गणेश का चित्र आना चाहिए। एक तरफ तो राजेंद्र पाल गौतम जी जो हैं बाईस प्रतिज्ञाओं में कह रहे हैं कि मैं हिंदू धर्म को नहीं मानूंगा, हिंदू को छोड़ दूंगा, मैं किसी ईश्वर की पूजा नहीं करूंगा, रामकृष्ण को ईश्वर नहीं मानूंगा। और दूसरी तरफ उनके आका जब ये जोर जोर से चिल्ला रहे हैं तब भी उनके कान पर जू नहीं रखती हैं, पार्टी में बने हुए हैं। उसके अलावा कहते हैं कि मैं कृष्ण का अवतार लेकर आया हूँ, मैंने अवतार लिया है और असुरों का नाश करने आया हूँ। असुर कौन है? राजेंद्र पाल गौतम जी तो असुर हैं, उन्हीं का नाश करने आए हैं। अब बताइए, तब भी इस्तीफा नहीं है, तब भी बने हुए हैं। क्यों बने हुए हैं? क्योंकि अपने दम पर राजेंद्र पाल गौतम जी विधायक नहीं बन सकते हैं, उन्हें कृपा चाहिए।
अगर उन्हें ये ऐसा मालूम होता है कि ऐसा समय आ जाएगा बाईस प्रतिज्ञाएं लेने से, तो बाईस प्रतिज्ञाएं कभी नहीं लेते। जिन बाईस प्रतिज्ञाओं की वजह से उन्हें इतना मान सम्मान मिला पूरे समाज में, वो बाईस प्रतिज्ञाएं कभी भी नहीं लेते। इस तरह के नेता जो हैं आज बहुजन समाज से निकल रहे हैं। आप समझ सकते हैं कि ये सब जो है पूना पैक्ट की पैदाइश है। ये एक उदाहरण है। ऐसे जितने भी आपको जो है रिजर्व सीट से जो एमएलए एमपी जीत कर जाते हैं, उन सबका यही हाल है। एक और जो जहां मनीषा वाल्मीकि कांड हुआ हाथरस में, वहां का जो एमपी है अपने साथ में गिलास लेकर चलता है, बीजेपी से सांसद है और हमेशा वहां पर बीजेपी का वाल्मीकि ही जीतता है, ऐसा सुना गया है। और वो गिलास लेके चलता है ताकि कोई चाय दे तो अपने गिलास में पिए, कोई पानी दे तो अपने गिलास में पिए, यानी कि किसी को उसका छूत का रोग ना लगे। ये पूना पैक्ट की पैदाइश नेता हैं। ये फर्क है पूना पैक्ट में और कम्युनल अवार्ड के नेता में। कम्युनल अवार्ड का नेता तो हमें कभी मिल नहीं पाया, वो तो इतिहास में दर्ज रह गया। लेकिन रिजर्वेशन के माध्यम से जो गांधी जी ने सीटें बढ़ा दी, उन्हें सीटें बढ़ाने में कोई समस्या नहीं है। कम्युनल अवार्ड के अंतर्गत अगर सत्तर सीटें मिली हैं तो वो डेढ़ सौ देने के लिए तैयार हैं, और भी ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। अछूत आएगा, अछूत हमारा गुलाम ही तो होगा, उससे जो चाहेंगे वो करवाएंगे। अब मैं थोड़ी सी चर्चा करना चाहता हूं कि खतरा तो कम्युनल अवार्ड के द्वारा जो नेता आता उसमें भी था, खतरा कम नहीं है। जब तक समाज जागरूक नहीं होगा तब तक खतरा बरकरार रहेगा। मान लीजिए कि कम्युनल अवार्ड मिल गया था और एक ही सीट पर अछूतों को दो वोट का अधिकार था। एक तो सामान्य नेता चुनाया था, चलिए ठीक है, उस पर तो कोई बात ही नहीं है। जो अछूतों का नेता चुनाया था तो अछूतों की एक पार्टी होती, अछूतों की एक नहीं कई पार्टी हो सकती थी, और उन्हीं से जो है वहां से जीत कर आता अछूतों का नेता। तो क्या ऐसा संभव नहीं था कि अछूतों का जो नेता चुना जाएगा, ये कांग्रेसी ये बीजेपी वाले लोग अछूतों में से ही लोगों को उठाकर उनके द्वारा अछूतों की पार्टी बनवा देते? आज भी तो ऐसा होता है, अछूतों की पार्टी बनवाए थे और अछूतों में से ही उनको जो है किसी न किसी प्रलोभन से और अछूतों का ही नेता अपना गुलाम नेता जो है वहां पर जितवा देते हैं। तब भी खतरा था। ये खतरा जो है बाबा साहेब ने आज के रिजर्वेशन के मुकाबले तो कम किया, लगभग नब्बे परसेंट खतरा कम था, दस परसेंट फिर भी बरकरार था, और नब्बे परसेंट तो आज भी कम है अगर समाज जाग जाए तो। बात तो समाज की है ना, समाज की बात कैसे है? अब पूरे देश में जो ब्राह्मण है, बनिया है, ठाकुर है, राजपूत हैं, इनसे किसी से ही पूछ लो कि भाई अछूतों की पार्टी कौन सी है, चमारों की पार्टी कौन सी है, वाल्मीकि समाज की पार्टी कौन सी है, S C S T O B C की पार्टी कौन सी है, एक बार में आपको जवाब मिलेगा, बहुजन समाज पार्टी इनकी पार्टी है। लेकिन यही सवाल जो है आप S C, S T, O B C के लोगों से पूछो, चमारों से पूछो, वाल्मीकि समाज से पूछो कि भाई तुम्हारी कौन सी पार्टी है, तो कोई बोलेगा मेरी कांग्रेस पार्टी है, मैं कांग्रेस पसंद करता हूँ। कोई बोलेगा मैं आम आदमी पार्टी को पसंद करता हूँ, मेरी आम आदमी पार्टी है। कोई बोलेगा मेरी बीजेपी पार्टी है, मैं बीजेपी को पसंद करता हूँ। तो खतरा कम्युनल अवार्ड में भी था, वहाँ पर नब्बे परसेंट खतरा कम था, यहाँ पर नब्बे परसेंट जो है खतरा ज़्यादा है, दस परसेंट का अवसर है। लेकिन दोनों तरफ जो खतरा बरकरार है वो खतरा इसलिए बरकरार है क्योंकि समाज जो है सोया हुआ है और बाबा साहेब जो है बार बार समाज को जगाने की ही बात कर रहे हैं। ये समाज मानसिक गुलामी में लिप्त समाज है। बाबा साहेब एक बात की चर्चा करते हैं, उन्हें मालूम है कि कम्युनल अवार्ड से भी थोड़े दिन तो रिलीफ मिल जाएगा, लेकिन धीरे धीरे, और जिनके पास ताकत है पैसे की, बाहुबल की, वो तो बहुत जल्दी तेज़ी से मतलब जो है अपने गुलाम नेताओं को पैदा कर लेंगे। तो बाबा साहेब इसीलिए एक कहानी का जिक्र करते हैं, रोम की कहानी है। रोम में दो जातियां हैं, पैट्रिशियन और प्लेबियन। पैट्रिशियन जाति जो है शासक जाति है और प्लेबियन जाति जो है वो निम्न जाति कही जा सकती है, आम जनता की जो है। अब वहाँ पर जो है शासक जाति यानी कि राजा का बेटा राजा बनेगा, ऐसी वहाँ पर जो है प्रक्रिया थी। प्लेबियंस को चुनने का अधिकार ही नहीं है, प्लेबियंस से कोई राजा बन नहीं सकता। तो प्लेबियंस ने एक बहुत लंबे समय तक बड़ा संघर्ष किया, बहुत लंबा संघर्ष, और उन्होंने जो है संघर्ष करके वो अधिकार हासिल कर लिया जिसमें कि वो प्लेबियंस भी अपना राजा चुन सकते थे। जब प्लेबियंस को और पैट्रिशियन को दोनों को चुनकर ही राजा बनना था तो फिर प्लेबियंस की संख्या ज़्यादा थी, जैसे कि यहाँ बहुजन समाज संख्या ज़्यादा है पिचासी परसेंट, तो वहाँ प्लेबियंस की संख्या ज़्यादा होने के कारण जब पहला चुनाव हुआ तो प्लेबियन जीत गए, प्लेबियंस ने जो है अपना राजा चुन लिया। लेकिन वहाँ पर एक प्रथा थी। अब वो प्रथा क्या थी कि वहाँ पर एक देवी का मंदिर था और कोई भी राजा, चाहे वो पैट्रिशियन का हो चाहे वो प्लेबियंस का हो, जो भी राजा चुना जाएगा उसको पहले देवी से अनुमति लेनी पड़ेगी। अगर देवी को वो राजा स्वीकार होगा तभी वो राजा बन पाएगा, नहीं तो वो राजा नहीं बन सकता। तो प्लेबियंस का जब राजा चुना गया तो प्लेबियंस भी पहुंचे अपने राजा को लेकर वहां पर देवी के पास उसकी स्वीकृति लेने के लिए। अब देवी कोई साक्षात देवी थोड़ा ना है, वो तो देवी की मूर्ति है, मूर्ति पत्थर की है, पत्थर थोड़ा ना स्वीकृति देगा। लेकिन जो वहां पर जो पुजारी है उसका कुछ आडंबर है, कुछ तरीका है। तो वो कुछ जब प्लेबियंस का राजा वहां पर पहुंचता है तो वहां देवी उसको अस्वीकार कर देती है कि मुझे राजा स्वीकार नहीं है, पुजारी के माध्यम से।
इस तरह से प्लेवियंस ने जितना लंबे समय तक जो संघर्ष किया था, वो संघर्ष का जो फल उन्हें मिला था उस राजा के रूप में, चुने हुए राजा के रूप में, एक झटके में जो है वो उनसे छिन गया। ये मूर्खता की पराकाष्ठा थी। ये रोम की घटना है, भारत में हर चुनाव में घटती है। भारत में चाहे बाबा साहेब आपके लिए कम्युनल अवार्ड ले आए, चाहे गांधी से लड़कर रिजर्वेशन का अधिकार ले लें, लेकिन जब तक ये जो देवीय शक्ति वाला जो प्रकरण है, अंधविश्वास, अंधश्रद्धा, पाखंड, जब तक ये दिमाग में बैठा हुआ है, तब तक कोई अवार्ड, कोई रिजर्वेशन काम आने वाला नहीं है। कुछ भी कर लीजिए। यही गांधी जो है एक शातिर राजनीतिज्ञ थे, एक शातिर धर्मांध व्यक्ति थे। इन्होंने कभी भी अंग्रेजों को भारत छोड़ने के लिए अनशन नहीं किया कि मैं जब तक भारत से अंग्रेज नहीं जाएंगे तब तक मैं भूख हड़ताल करता हूँ, मैं आमरण अनशन करता हूँ। आमरण अनशन तो छोड़िए, भूख हड़ताल तो छोड़िए, कोई सामान्य हड़ताल भी नहीं करी। लेकिन जब अछूतों के उद्धार की बात आई, जब अछूतों को एक सम्मानजनक जीवन मिलने की बात आई, तब यही गांधी जी जो जिनको महात्मा कहते हैं लोग, ये अछूतों के मार्ग में, अछूतों के उन्नति के मार्ग में एक बड़ी बाधा बनकर खड़े हो गए और आमरण अनशन पर बैठ गए। यही गांधी जी जिनके सामने अछूतों पर अत्याचार हो रहे हैं, कभी हिंदुओं के खिलाफ अनशन पर नहीं बैठे कि जब तक ये अछूतों पर अत्याचार बंद नहीं करेंगे, जब तक इनको समानता का व्यवहार नहीं करेंगे, तब तक जो है मैं आमरण अनशन बंद नहीं करूंगा, तब तक मैं आज़ादी का आंदोलन भी शुरू नहीं करूंगा, तब तक मैं भारत की आज़ादी का आज़ादी का जो आंदोलन चल रहा है उसमें भाग नहीं लूंगा। ऐसा कोई अनशन गांधी जी नहीं करते हैं। इससे साफ साफ दो बातें तय हैं। पहली बात तो ये कि दलित अछूत जो है हिंदू नहीं है, और दूसरी बात ये कि गांधी जी का मकसद अछूतों का उद्धार करना कभी था ही नहीं। गांधी जी का मकसद था कि हिंदू धर्म की जो वर्ण व्यवस्था है उसको बनाए रखा जाए, क्योंकि गांधी जी कहा करते थे, जब ये पूना पैक्ट हो गया, पूना पैक्ट पे जब बाबा साहेब ने साइन कर दिए, तो गांधी जी बाबा साहेब से कहते हैं कि अंबेडकर, मैंने सुना है कि तुम हिंदू धर्म छोड़ने वाले हो। तो बाबा साहेब ने कहा हाँ हाँ गांधी जी, हिंदू धर्म छोड़ना है। तो गांधी जी सलाह देते हैं कि भाई हिंदू धर्म छोड़ने की क्या जरूरत है, हिंदू धर्म में रहकर ही हिंदू धर्म सुधार करो ना। तो बाबा साहेब कहते हैं कि तो बहुत ही बड़ी खुशी की बात है, इससे ज़्यादा खुशी की बात क्या हो सकती है कि चलो गांधी जी फिर एक काम करते हैं, वर्ण व्यवस्था शुरू करते हैं।
कि वर्ण व्यवस्था जो है जाति व्यवस्था का कारण है, जातिवाद का कारण है, इस वर्ण व्यवस्था को समाप्त करते हैं। इतने में तो गांधी जी तिलमिला गए कि नहीं नहीं, ऐसा कैसे हो जाएगा, वर्ण व्यवस्था तो हिंदू धर्म की आत्मा है, आधार है, अगर वर्ण व्यवस्था खत्म हो गई तो हिंदू धर्म खत्म हो गया। गांधी जी का मानना था, आप उनकी ढेरों पुस्तकें हैं, कहीं भी पढ़ लीजिए, गांधी जी का मानना था कि जो जिस वर्ण में पैदा हुआ है उस वर्ण का ही उसे काम करना चाहिए। यही दलीलें बाबा साहेब के सामने भी पेश करते थे। तो बाबा साहेब ने उनको जब पूछा कि गांधी जी ये बताइए, आप तो बनिया जाति में पैदा हुए हैं, तो आपने बैरिस्टरी क्यों करी, वकालत क्यों करते हैं, ये तो बनियों का काम नहीं है। फिर आप जो है आश्रम खोल के बैठे हैं या पूजा पाठ करते हैं, यहाँ जो सत्संग करते हैं, ये भी जो है बनियों का काम नहीं है, ये तो ब्राह्मण का काम है। जो काम ब्राह्मण का है वो आप काम कर रहे हैं, मतलब आप तो काम को चेंज कर सकते हैं। एक ब्राह्मण जो है ब्राह्मण का काम छोड़कर कोई भी काम कर सकता है, एक क्षत्रिय जो है क्षत्रियपन का काम छोड़कर वो कोई भी काम कर सकता है, एक बनिया जो है बनिया का काम छोड़कर वो कोई भी काम कर सकता है। लेकिन जैसे ही अछूत शूद्र समाज अपना काम छोड़कर कोई भी काम करने की सोचता है, तब आपके पेट का पानी हिलने लगता है। तो गांधी जी के पास इन बातों कोई जवाब नहीं हुआ करता था। और बाबा साहेब गांधी जी के मुकाबले एकाएक भारत में छाने लगे। हालांकि पूरी मीडिया, जिस प्रकार से आज आप देखते हैं मीडिया का हाल, उससे कहीं ज़्यादा गंभीर हाल उस वक्त था। बाबा साहेब की बातों को, उनकी खबरों को छापने के लिए उस समय कोई मीडिया नहीं थी, और जो मीडिया थी उस पर सारा या तो अंग्रेज़ों का कब्जा था या कांग्रेसियों का कब्जा था। या तो कांग्रेसियों की मीडिया थी, अखबार थे, या अंग्रेज़ों के थे। बहुजन समाज के पास कोई अखबार, कोई मीडिया नहीं थी। अब क्या गांधी जी झूठ बोलते थे? एक झूठे आदमी थे, मक्कार आदमी थे। जो व्यक्ति अहिंसा की बात करता हो और दूसरों के प्रति हिंसा करता हो, क्या जब बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के खिलाफ गांधी जी अनशन पर बैठे तो क्या ये मेंटल टॉर्चर नहीं था? क्या आज मेंटल टॉर्चर करने के खिलाफ कानून नहीं है? अगर कोई व्यक्ति किसी को मेंटल टॉर्चर करे और वो आत्महत्या कर ले तो सीधा उसके खिलाफ जो है दंडात्मक कार्रवाई होती है, जेल चला जाता है सीधा, मामूली बात नहीं है। और बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को उस समय कितनी भयानक धमकियां मिल रही थी। ये धमकियां क्या थीं? क्या ये हिंसा नहीं थी? गांधी जी पूरे जीवन जो है दोगलेपन की बातें करते रहे। अहिंसा को तो केवल उन्होंने जो है अपनी प्रसिद्धि का हथियार बनाया, केवल प्रसिद्धि का हथियार। साउथ अफ्रीका में जाकर जब अहिंसा का पालन करते हैं, अंग्रेज उनको जो है ट्रेन से उठाकर फेंक देते हैं। काला होने पर, भेदभाव होने के कारण जो है तब भी उन्हें अछूतों पर होने वाले अत्याचार याद नहीं आए।
और अछूतों पर जो अत्याचार हो रहे थे, क्या वो हिंसा नहीं थी? क्या अछूतों पर जो हिंसा हो रही थी, क्या उसके लिए भी कभी आमरण अनशन किया उन्होंने? फिर सबसे बड़ा धोखा, सबसे बड़ी मक्कारी, पूरी जिंदगी अहिंसा अहिंसा चिल्लाते रहे, हालांकि कभी अहिंसा का पालन जो है उन्होंने विशुद्ध रूप से नहीं किया। और ये कांग्रेस का प्रचार तंत्र था जिससे कि गांधी जी को ये पूरी दुनिया में प्रचारित करने में सफल हुए कि गांधी जी अहिंसावादी थे। लेकिन पूरी दुनिया को क्या मालूम है कि अहिंसा का कौन प्रतीक है और हिंसा का कौन प्रतीक है। जब गांधी जी मरते हैं तो क्या शब्द बोलते हैं? हे राम। अरे भाई, राम ने अपनी पूरी ज़िंदगी में ऐसा कौन सा काम अहिंसा से किया जिससे कि आप उनका नाम लेकर मर रहे हो? हिंदू धर्म का कौन सा देवी देवता ईश्वर ऐसा है जिसके हाथ में हथियार नहीं है, अहिंसावादी है? एक भी नहीं है। पूरी दुनिया में अगर अहिंसा के लिए, नॉन वायलेंस के लिए कोई जाना जाता है तो वो भगवान बुद्ध हैं सबसे पहले, फिर उसके बाद महावीर हैं। और महावीर की अहिंसा तो इतनी बड़ी अहिंसा है कि किसी भी सूरत में हिंसा की नहीं जा सकती है। भगवान बुद्ध तो फिर भी सेल्फ डिफेंस में ज़रूरत पड़ने पर आवश्यकता के अनुसार हिंसा की छूट दे देते हैं, लेकिन महावीर तो कभी छूट देते ही नहीं है। उनका सिद्धांत ही है अहिंसा परमो धर्म। गांधी जी ना तो हे बुद्ध कह के मरे, ना हे महावीर कह के मरे, मरे तो हे राम कह के मरे। अब पूरी दुनिया को इससे क्या लेने देना, भारत का मामला है। ये गांधी जी हैं, ये नॉन वायलेंस के लिए जाने जाते हैं। इन्होंने अहिंसा के साथ अंग्रेज़ों से आज़ादी का आंदोलन लड़ा, इसलिए जाने जाते हैं। लेकिन भारत के लोगों को समझना पड़ेगा, विशेष तौर पर इस बहुजन समाज को समझना पड़ेगा। तो साथियों, पूना पैक्ट पर इतना ही। और अगर आपको पूना पैक्ट अच्छी तरह समझ में आ गया हो तो इस सवाल का जवाब कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें कि क्या गांधी को महात्मा कहना उचित है? क्या गांधी को राष्ट्रपिता कहना उचित है? क्या गांधी इस देश के देशभक्त कहे जा सकते हैं? क्या गांधी एक सच्चे व्यक्ति कहे जा सकते हैं? क्या गांधी जी ने दलितों के खिलाफ हिंदुओं के द्वारा प्रायोजित षड्यंत्र को बाबा साहेब के सामने रखकर बाबा साहेब से कम्युनल अवार्ड छीन लिया? इन सभी सवालों के जवाब आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। यह वीडियो हर एक अम्बेडकरवादी तक पहुंचना चाहिए, उसे जानकारी होनी चाहिए कि पूना पैक्ट क्या है और पूना पैक्ट की मजबूरियां क्या हैं, आज समाज किन मजबूरियों से गुजर रहा है। तो साथियों, इसके साथ मैं ये वीडियो समाप्त करता हूँ। जय भीम, नमो बुद्धाय।